देश के सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में कांग्रेस अपने प्रदर्शन से उत्साहित है। नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि सात राज्यों में हुए उपचुनाव के नतीजों ने स्पष्ट कर दिया है कि बीजेपी की ओर से बुना गया भय और भ्रम का जाल टूट चुका है। किसान, नौजवान, मजदूर, व्यापारी और नौकरी पेशा समेत हर वर्ग तानाशाही का समूल नाशक न्याय का राज स्थापित करना चाहता है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि अपने जीवन की बेहतरी और संविधान की रक्षा के लिए जनता पूरी तरह से इंडिया गठबंधन के साथ खड़ी है। तेरह सीटों पर हुए उपचुनाव में इंडिया गठबंधन ने दस सीटों पर कब्जा कर लिया है, वहीं बीजेपी सिर्फ दो सीटों पर जीत दर्ज कर सकी है। उपचुनाव में इंडिया गठबंधन और कांग्रेस के बेहतर प्रदर्शन पर पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि यह नतीजा मोदी शाह के गिरते राजनीतिक साख का प्रबल प्रमाण है। उन्होंने एक्स पर पोस्ट कर कहा, विधानसभा उपचुनाव के सकारात्मक परिणाम के लिए हम जनता के सामने नतमस्तक हैं। उन्होंने जहां जहां कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवारों के लिए वोट किया, इसके लिए उनका तहे दिल से धन्यवाद और आभार। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा, विपरीत परिस्थितियों में सभी कांग्रेस कार्यकर्ताओं की मेहनत और प्रयासों के लिए हम उनका अभिवादन करते हैं। उपचुनाव में मिली यह जीत दर्शाती है कि जनता ने बीजेपी के अहंकार, कुशासन और नकारात्मक राजनीति को अब सिरे से नकार दिया है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने उपचुनाव नतीजों को लेकर कहा कि सात राज्यों की तेरह सीटों पर हुए उपचुनाव में देश की जनता ने अपना समर्थन इंडिया गठबंधन को दिया है। देवभूमि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की जनता ने कांग्रेस पर भरोसा जताया है। कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के सभी जीते हुए प्रत्याशियों को बहुत बहुत बधाई। बीजेपी पर निशाना साधते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि देश की जनता ये समझ चुकी है कि सौ साल पीछे और सौ साल आगे भटकाने वाली राजनीति देश का भला नहीं कर पाएगी। जनता को सकारात्मक राजनीति चाहिए जो वर्तमान को बेहतर करें और भविष्य के उज्जवल होने का स्पष्ट खाका तैयार करें। हम युवा भारत की जरूरतों और आकांक्षाओं के प्रति संकल्पबद्ध हैं। दस सीटों पर इंडिया गठबंधन को जीत मिली है और साथ ही साथ एक सीट निर्दलीय के खाते में गई है। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।